नमस्कार किसान भाईयों आज हम हमारे किसान भाईयों के लिए एक एसे फल की खेती को लेकर आएं जिसका बाजार में भाव 400 से 600 रुपे प्रती किलो तक रहता है जिसकी खेती से हमारे किसान भाई एक एक्टर में लाखों रुपे तक अमा सकते हैं और अपनी आये को आसानी से दस मुना तक पड़ा सकते हैं फल का नाम है एवा कार्डो तो किसान भाईयो आज हम इस वीडियो में एवा कार्डो की खेती शुरू कैसे करें वह इसकी खेती शुरू करने के पहले हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए इस पर एक रिस्तर चर्चा करेंगे वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना क्योंकि एवा कार्डो की खेती से जुड़ी हुई ऐसी जानकरी आपको यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगी तो बिना समय नश्ट किये वीडियो को शुरू करते हैं किसान भाईयो एवा कार्डो की खेती कैसे कर इस विशय को अच्छे से समझने के लिए मैंने वीडियो को दो पार्ट में डिवाइट किया है पहला पार इसमें हम देखेंगे कि एवा कार्डो की खेती के लिए उप्युक्त परिस्तितिया जैसे तापमान, नमी, वर्षा वह उप्युक्त मिट्टी कैसी होनी चाहिए और एवा कार्डो का एक पेट कितना उत्पादन देता है और कितने सालों तक देता है और इसका बाजार में क्या भाव हुआ दूसरे पार्ड में हम देखेंगे कि एवा कार्डो के बीच को बोने का सही तरीका और बीच से पोधा लेने की अमेरिकन टेक्निक वह पोधा लगने के बाट ट्रांस्वलान और इसके ड्राफ्टिंग की उचित भी दी मैं उमीद करता हूँ कि इन दोनों पार्ड को देखने के बाद आपको एवा कार्डो की खेती कैसे करते हैं इसकी पुरी जानकरी मिल जाएगे इस वीडियो में हम पार्ट वन पर बात करें तो किसान भाईयों सबसे पहले बात करते हैं एवा काडो की खेती के लिए तापमान केसा होना चाहिए एवा काडो दक्षी नमिरी की उप महादीप में पाये जाते हैं इसलिए इने उष्ट कटिबन जलवाई की जौरत होती है साथ फीसद से अधिक नमी सही 20 से 30 डिगरी सेलसस का तापमान इसकी अच्छी पेदावार के लिए उप्यूक्त होता है वैसे तो एवा काडो के वरक्ष अधिक थन को सहन करने में शक्षम होती है लेकिन वे लगपक 5 डिगरी सेलसस तक का तापमान ही आसानी से सहन कर पाती है 5 डिगरी सेलसस से कम तापमान इसके पुष्टों को नश्ट कर सकता है और 40 के आसपास का तापमान फल और फूल को मुर्जा कर गिरा सकता है लाल छेतर एवा कवडो की खेती के लिए सरवत तम क्योंकि यहां पर तापमान 40 के आसपास इतनी आसानी से नहीं भूच पाता है और गुलाबी छेतर शायद आपके एवा कवडो के रक्षो को शतिग्रश कर देगे शायद इसलिए यह मुख्य तोर पर भारत के दक्षिनी भागों में उगाये जाते हैं इस समय तमिल नाडू और केदर इसके प्रवं उत्पादक है अब जानते हैं एवा कवडो की खेती के लिए नमी कितनी होनी चाहिए एवा कवडो को 50-60% नमी की जोरत परती है पंजाब, हरियाना, उत्तरबदेश के उपरीभा, अधिकांश उत्तरपुर्वी राज और दक्षिन भारत के अधिकांश पुर्वी और पश्चिमिटर इसकी खेती के लिए उप्युक्त होते हैं किसान भाईयो अब जानते हैं एवा काडो की खेती के लिए कितनी वर्षा होनी चाहिए एवा काडो की पेदावार के लिए 100 सेंटिमिटर प्रती वर्ष से अधिक वर्षा की जोरत होती है राजिस्थान, उत्री गुजरात और महरास्ट और करनाटक के कुछ भागों को छोड़कर अन्य सभी छेतर, वानशीत या उससे अधिक वर्षा वाले छेतरे जहां पर एवा काडो की पेदावार की जा सकती है किसान भाइयो एवा काडो की खेती के लिए तापमान, नमी, वर्षा इन तीनों विश्यों पर हमने बात कर लिए अब जानते हैं एवा काडो की खेती के लिए उप्युक्त मिट्टी केसी होनी चाहिए लाल मिट्टी एवा काड़ो की बेदावार के लिए अच्छी नहीं होती सामान्यत्या लाल मिट्टी में पानी नहीं रूपता है और इसमें चिकनी मिट्टी की मात्रा कम होती है वहीं इसकी खेती के लिए लेट लाइट मिट्टी उप्युक्त होती है क्योंकि इसमें चिकनी मिट्टी की मातरा अधिक होती है और इसमें पानी रोकने की शमता भी अधिक होती है ऐसे में इसकी खेती के लिए तमिल नाडू, केरल, उडिसा, पश्चिमी बंगाल के कुछ भाग और पंजाब हरियाना के उपरी भाग तथा हिमाचल के निशले भाग उप्यूगते हैं एवा काडो की खेती के लिए मिट्टी का पीएच मान पास से साथ होना चाहिए किसान भाइयो एवा काडो की खेती के लिए उचित परिस्थितिया केसी होनी चाहिए यहां हमने देख लिए एवा काडो के बीच को बोने का सही तरीका और बीच से पोधा लेने की अमेरिकन टेकनी और पोधे लगने के बाद ट्रांस्प्लांट और इसके ड्राफ्टिंग की उचित विदी क्या है इसको समझने के लिए आपको इस वीडियो का पाट कू देखना होगा जिसे आप उपर दिये गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं किसान भाईयों अब बात करते हैं एवा काडो का एक पेड कितना उपदन देता है और कितने सालों तक देता है वह बाजार में एवा काडो का भाव क्या रहता है तो किसान भाईयों एवा काडो का एक पेड जब फल देना शुरू करता है तो शुरू के दो साल आपको एक पेड़ से दो केजी फल मिलेंगे तीसरे साल यहां आकड़ा आठ किलो तक पहुँचेगा और फिर दस्वे साल तक यहां आपको लगबग देड़ क्विंटल फल देने लगेगा एक पेड़ की उम्र लगबग पचास साल होती है और बहुती कम देखरेग आपको इनकी करने पड़ती है बाजार में इसकी अच्छी मांगे चंदीगर और जिल्ली में यहां फल 400 से 600 रुपे प्रती किलो तक दिक्टाए किसान भाईयो एवा काड़ो की खेती केसे करें इस पर यहां हमारा पहला पाड़ था जिसमें हमने बताया है कि एवा काड़ो के लिए उचित परिस्थित्या केसी होनी चाहिए इसका पाड़ो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं और मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाल दूगा आप वहां पर जाकर भी इसे देख सकते हैं या उपर दिये गए आई बटन पर क्लिक करके भी देख सकते हैं इस वीडियो के पाड़ो में हमने बताया है कि एवा काड़ो के बीच को बोने का सही तरीका और बीच से पोधा लेने की अमेरिकन टेक्निक वह पोधा लगने के बार्ट ट्रांस्प्लांट और इसकी ड्राफ्टिंग की उचित विदी कुन सी है किसान भाईयो वीडियो में दी गई जान करी अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो यहाँ था हमारा एवा काईयो की खेकी कैसे करें पार्ट वन वीडियो पार्ट वू आप एंड स्क्रीन पर जाकर भी देख सकते धन्यवाद किसान भाईयो जय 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 किसान